दोस्तों, यदि आपने ऑलरेडी कोई बिजनेस शुरू कर दिया है, online business, offline business, newsletter business, कोई भी बिजनेस छोटा बड़ा कुछ भी शुरू कर दिया है ना, ये वीडियो एंड तक देख लेना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। यदि आपने कुछ भी शुरू कर दिया है, सबसे पहला दोस्तों पॉइंट यहाँ पे मैं आपको देने के लिए जा रहा हूं। देखिए चार पॉइंट दूंगा, चारों पॉइंट एंड तक सुन लोगे ना यार, आपने किसी भी बिजनेस को शुरू किया होगा ना तो आप वे बिजनेस को लेके अलग नजरिए से देखना शुरू कर दोगे और बहुत सारी आज आपको लर्निंग भी मिल जाएगी प्रैक्टिकल बिजनेस को लेके। सबसे पहला दोस्तों मैं पॉइंट देने के लिए जा रहा हूं, यदि आपने किसी भी बिजनेस को शुरू किया है, आप वे बिजनेस के साथ, वे बिजनेस किसी इंडस्ट्री में होगा, वे बिजनेस के साथ दोस्तों ऑनलाइन इंडस्ट्री में दूसरे भी बिजनेस ओपन कर सकते हो। जिस किसी भी बिजनेस को आपने शुरू किया है वही बिजनेस के साथ आप दूसरे बिजनेस भी ओपन कर सकते हो ऑनलाइन इंडस्ट्री में। जैसे कि एग्जांपल दे रहा हूं, मैं अपनी खुद की बात करता हूं। यदि आपने न्यूज़लेटर बिजनेस शुरू किया है, <clears throat> फिर आप न्यूज़लेटर बिजनेस के साथ और 3 से 4 बिजनेस कर सकते हो न्यूज़लेटर रिगार्डिंग। मेरी दोस्तों Savan Sojitra newsletter channel है, वहां पे मैंने एक वीडियो डाला है build extra income sources with newsletter business. वे वीडियो मेरा देख लेना, आपको पता चल जाएगा कि न्यूज़लेटर बिजनेस के साथ और भी बिजनेस आप शुरू कर सकते हो। और दोस्तों एक चीज है, न्यूज़लेटर क्या है, मीडिया का बिजनेस है, यानी कि आप आपके न्यूज़लेटर के साथ ही और भी बहुत सारे मीडिया के बिजनेस कर सकते हो। यानी कि आप दोस्तों अपने कोर बिजनेस के साथ क्या कर रहे हो, इंडस्ट्री के ऑनलाइन बिजनेसेस करते हो। <clears throat> मीडिया में दोस्तों tens of hundreds of businesses होते हैं मीडिया इंडस्ट्री के अंडर ही। तो आपने न्यूज़लेटर शुरू किया मींस आपने मीडिया इंडस्ट्री में शुरू किया बिजनेस, तो आप उनके साथ ऑनलाइन जितने भी बिजनेस है ट्राई कर सकते हो, एक्शन ले सकते हो। वेलोसिटी आज के टाइम पे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, किसी भी काम में वेलोसिटी के साथ तुरंत एक्शन लो तो आपको यहाँ पे अपने कोर बिजनेस के साथ दूसरे बिजनेस में भी थोड़े बहुत रिजल्ट मिल सकते हो। हो सकता है दोस्तों आपके कोर बिजनेस से आपने कोई दूसरा बिजनेस सेम इंडस्ट्री में शुरू किया, बड़ा हो जाए, प्रोबेबिलिटी हो सकती है। तो आज पहला दोस्तों लर्निंग यहां से लेके जाना, कोई भी बिजनेस शुरू किया है वे इंडस्ट्री में दोस्तों ऑनलाइन वाला दूसरा भी बिजनेस काम छोटा मोटा शुरू कर दो, एक पे मत बैठो, साथ में छोटा मोटा कुछ भी शुरू हो जाना चाहिए। तो ये पहली लर्निंग। सेकंड दोस्तों लर्निंग देने के लिए जा रहा हूं, यदि आपने कोई भी बिजनेस शुरू किया है, जो दिखता है वो बिकता है। वापस रिपीट कर रहा हूं, जो दिखता है वही बिकता है। आपकी प्रोडक्ट की, आपकी सर्विस की, आपकी कंटेंट की कोई क्वालिटी, कोई प्राइस मैटर नहीं करती है। एक ही चीज मैटर करती है दोस्तों, जो दिखता है वही बिकता है। तो आपकी कोई प्रोडक्ट है, कोई सर्विस है, कुछ भी आपका बिजनेस है, क्या तगड़ी मार्केटिंग हो रही है कि नहीं हो रही है, नहीं हो रही है वो तो फोकस करो यार मार्केटिंग पे। मार्केटिंग रिगार्डिंग जितने भी चीजें करो, क्रिएटिव बनो थोड़ा बहुत, जो चीजें दुनिया में नहीं हुई है मार्केटिंग रिगार्डिंग करो। आपकी प्रोडक्ट दिखनी चाहिए गाइस, आपकी प्रोडक्ट की इनफ मार्केटिंग होनी चाहिए। आज आपका न्यूज़लेटर भी, आपकी कोई सर्विस भी है, तो जहां जहां पे आपको लगता है कि ये मेरा क्लाइंट बन सकते हैं, मेरा कस्टमर बन सकते हैं, मेरी ऑडियंस है, तो वहां तक आपको पहुंचना है। क्वालिटी मैटर नहीं करती है, ध्यान से सुनिए एक बार वापस रिपीट कर रहा हूं, क्वालिटी प्राइस कुछ भी मैटर नहीं करता। चीजें दिखेगी, जनता के सामने एक्सपोजर आएगा, तभी यहाँ पे परचेस की प्रोबेबिलिटी बनेगी ना। जो चीजें दिखेगी ही नहीं फिर तो सेल होने की, फिर तो पैसा बनाने की प्रोबेबिलिटी नहीं है। तो एक बार वापस फोकस करो इस चीज पे, बहुत ज्यादा क्वालिटी पे, बहुत ज्यादा यहाँ पे प्राइस पे ध्यान मत देते रहना। पहले आपकी चीजें इनफ दिखनी चाहिए, चीजें सेल हो जाएगी, जो दिखता है वही बिकता है। तो इस पे मार्केटिंग आपकी one of the best priority में एक प्रायोरिटी होनी चाहिए यदि आपने किसी भी बिजनेस को शुरू किया है तो। थर्ड दोस्तों बता रहा हूं, ध्यान से सुनिए, closing business is not a failure, it can be a beginning of something big. Closing business is not a failure, it can be a beginning of something big. यदि आपने कोई ऐसा बिजनेस शुरू कर दिया है, इनफ टाइम भी दे दिया है, पैसा भी दे दिया है, आपको लगता है कि इसमें कुछ होने वाला है ही नहीं, अंदर से पता चल गया कि नहीं होने वाला है, लेकिन आप बिजनेस को क्लोज भी नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपको डर है कि क्लोज किया तो पेरेंट्स ये बोलेंगे या फिर सोसाइटी ये बोलेगी, कुछ भी। नहीं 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 नहीं, यहाँ पे आप मिस गाइड हो रहे हो, आप गलती कर रहे हो। कभी-कभी क्या होता है कि आप किसी बिजनेस को क्लोज करते हो ना, तो आप दोस्तों एक नए बिजनेस की और बड़ी शुरुआत करते हो। तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि कभी-कभी बिजनेस को क्लोज करना आपका फेलियर नहीं है, वे एक शुरुआत है नए बड़े बिजनेस की। टाइम ले सकता है लेकिन वे जरूर एक शुरुआत है नए बड़े बिजनेस की। अपने आप को यदि एंटरप्रेन्योर बोलना है ना, अपने आप को यदि एंटरप्रेन्योर बोलना है ना दिल से, रेडी रहना दोस्तों मल्टीपल बिजनेसेस करने के लिए, फेलियर झेलने के लिए, बहुत सारी चीजें ट्राई करने के लिए, बाद में अपने आप को एंटरप्रेन्योर बोलना, क्योंकि ये नेसेसरी चीज है। अरे यार करते रहो चीजें, एक ट्राई की, दो ट्राई की, तीन ट्राई की, चार ट्राई की, पांच ट्राई की, टाइम तो है ही हमारे पास। देखिए एक ना आज से दिमाग में डाल दो, अमीर बनना है, सफल बिजनेसमैन बनना है, जब तक सफल नहीं बनूंगा ना तब तक ट्राई करना नहीं छोड़ूंगा, जब तक अमीर नहीं बनूंगा ना तब तक चीजें करता रहूंगा। मैं 50 साल का भी हो गया, लेकिन यदि मैं 50 साल की उम्र में भी अमीर नहीं बना ना, मैं ट्राई करूंगा, मैं बिजनेसेस करता रहूंगा, एफर्ट डालता रहूंगा, जुगाड़ लगाता रहूंगा। मेरे लिए सेकंड ऑप्शन है ही नहीं, मेरे लिए सेकंड ऑप्शन है ही नहीं। मेरे लिए ऑप्शन है सफलता हासिल करनी है बिजनेस में या फिर मुझे अमीर बनना है। तो ये माइंडसेट जब आएगा ना, बिंदास काम कर पाओगे। तो ये दोस्तों मैंने थर्ड लर्निंग, अ, आपके साथ शेयर कर दी। कभी-कभी बिजनेस को क्लोज करना फेलियर नहीं है, नई बड़ी चीजों की शुरुआत है। फोर्थ दोस्तों लास्ट लर्निंग देने के लिए जा रहा हूँ, जो मैंने अंडरस्टैंड किया है, मैंने सीखा है, मैंने एक्सपेरिमेंट किया है, मैंने इंप्लीमेंट भी किया है।
How the big you care about your business you will get the result. आप जितनी बड़ी दोस्तों अपने बिजनेस को लेकर, अपने काम को लेकर केयर करोगे ना, उतना ही रिजल्ट मिलेगा। ये गोल्डन लर्निंग है दोस्तों। आप कितनी ज्यादा आपके काम को लेकर केयर करते हो ना, उतना ही ज्यादा रिजल्ट मिलता है। और दोस्तों जनता जानती है सब कुछ, जनता जानती है कि कोई बंदा कितनी केयर करता है। इसका ना मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, दो एग्जांपल दूंगा। पहला दोस्तों एग्जांपल दूंगा कि आप कभी भी खाने जाते होगे बाहर फास्ट फूड खाने के लिए ठेले पे, आपने एक चीज नोटिस की होगी, कोई एक ठेला होगा बहुत ही केयर कर रहा होगा, अपना जो फूड सर्व कर रहा है तो फूड के साथ अच्छी चटनी देगा, दो तीन और चीजें दे देगा। तो आपको पता होगा कि बॉस ये जो फूड वाला है ना, ये खाने के साथ ये भी चीज देता है, अच्छी ये चीज देता है। तो आप यहाँ पे वे फूड वाले की, वे ठेले वाले की तारीफ भी करोगे और दो तीन और लोगों को रिकमेंड करोगे कि यहाँ पे जाना ग्रेट फूड मिलता है। लेकिन आप कभी ऐसे ठेले वाले की जगह, ऐसी जगह पर खाने गए होगे ना जो अच्छा नहीं बनाया होगा और आपसे ज्यादा पैसे ले लिया होगा और केयर भी नहीं कर रहा होगा ना, आप दो तीन लोगों को बोलोगे वहां पे मत जाना, तेरे पैसे, अ, पड़ जाएंगे, तेरे पैसे, अ, वैल्यू नहीं होगी तेरे पैसे की। तो ये आपने चीज देखी होगी। आप भी दोस्तों आपका दिमाग है ही, तो आप समझ रहे होगे बिजनेस को। जो भी बंदा अपनी बिजनेस की केयर करता है, कस्टमर की केयर करता है, तो आप ये चीज देख पाते होगे। आज दोस्तों क्या आपको लगता है कि मैं मेरे व्यूअर की केयर कर पा रहा हूँ? कोई एडिटिंग नहीं है इस वीडियो में, कुछ कोई नाच नहीं रहा, फिर भी आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो क्योंकि मैं अपने व्यूअर की केयर करता हूँ। मुझे पता है कि मेरे व्यूअर को कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर को क्या चाहिए, वहां कहाँ पे वे फंस रहे, इसलिए मैं केयर कर रहा हूं तो आप देख रहे हो। इसलिए एक इंपॉर्टेंट चीज आज दोस्तों लेके जाना, जितनी जल्दी आप ये सीख गए ना, कुछ भी छोटा मोटा काम में नहीं होता है, चीजें होती है आप केयर करने की, टाइम लग सकता है लेकिन रिजल्ट तो मिलेगा ही मिलेगा। एक आपको और एग्जांपल दे रहा हूँ, ये दोस्तों हट के एग्जांपल है। अ, दो एम्प्लॉय एक कंपनी में एक ही साथ एंट्री लेते हैं, दोनों की सेम जॉब होती है, एक कंपनी में एक ही साथ जॉब लगती है। एक बार क्या होता है कि रात देर रात तक दोनों काम करते हैं और काम करने के बाद दोनों चलते हैं, दो किलोमीटर बाद दोनों एम्प्लॉय बात कर रहे होते हैं और एक एम्प्लॉय को मालूम पड़ता है कि मैं जहाँ पे काम कर रहा था ना, वह कंपनी में एक लाइट चालू रह गई है, लाइट ऑन रह गई है। दूसरा एम्प्लॉय बोलता है क्या फर्क पड़ता है यार, अब दो किलोमीटर चल के तू जाएगा लाइट बंद करने के लिए, क्या ही फर्क पड़ेगा, कंपनी का थोड़ा बहुत तो इलेक्ट्रिसिटी बिल ज्यादा आ जाएगा। लेकिन जो दूसरा एम्प्लॉय था ना, वह दोस्तों गया, दो किलोमीटर चल के गया, क्योंकि वह केयर करता था अपनी कंपनी की, शायद ऐसे एम्प्लॉय कंपनी की केयर करता था, और अपनी दो किलोमीटर चल के लाइट बंद की। बीस साल बाद दोस्तों जब दोनों वापस मिले, तब जो पहला एम्प्लॉय था ना, वह वहीं पे था, वही जॉब कर रहा था, और दूसरा दोस्तों वही कंपनी में क्या बन गया था, वही कंपनी में दोस्तों सीएफओ की पोजीशन पे आ गया था, सीएफओ की पोजीशन। ये थोड़ी बहुत, थोड़ी बहुत दोस्तों ये रियल स्टोरी है। चीफ फाइनेंस ऑफिसर जो पूरे कंपनी का फाइनेंस क्या कर रहा है, मैनेज कर रहा है। दोनों ने शुरुआत सेम की थी, एक बंदा केयर करता था दोस्तों अपने काम की और दूसरा केयर नहीं करता था। तो फोर्थ लर्निंग है दोस्तों, केयर करना अपने काम की।
चलिए, मैंने चार पॉइंट निकाले बहुत लर्निंग के साथ, यहाँ पे एक्सपीरियंस किए, इंप्लीमेंट भी किए, बाद में आपके साथ शेयर किए। एक बार वापस रिपीट कर देता हूँ, कंक्लूजन समरी दे देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट है बॉस, आप जिस किसी भी इंडस्ट्री में काम करते हो, बिजनेस करते हो, उनके साथ अलाइनमेंट में बहुत सारे बिजनेस आप कर सकते हो, तो शुरू कर दीजिए। थोड़ा बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ज़्यादा एफर्ट लगेगी, तो ये पहली चीज़ है। सेकंड है, जो दिखता है वही बिकता है बॉस, तो आपकी चीज़ें दिखनी चाहिए, सर्विस, आपका कंटेंट, मार्केट अच्छे से होना चाहिए। थर्ड चीज़ है, किसी काम को बहुत टाइम से कर रहे हो, लगता है फेलियर है, नहीं कुछ होगा तो बंद कर दो यार। वे दोस्तों एजुकेशन में भी मैटर करता है, किसी एजुकेशन में फंस गए हो, किसी ट्रेडिशनल चीज़ों में फंस गए हो, लगता है कि यहाँ से कुछ निकलने वाला नहीं है, किसी से मत डरो, क्लोज करो यार, कुछ बड़ी चीज़ों की ओर आप आगे बढ़ जाओगे, कोई बड़ी शुरुआत कर दोगे। फोर्थ है दोस्तों, केयर करो यार अपने चीज़ों की, अपने बिजनेस की, अपने काम की। जितनी ज़्यादा केयर करोगे उतना ही ज़्यादा दोस्तों ग्रेट कंपाउंडिंग रिजल्ट मिलेगा। चलिए चार लर्निंग आज मैंने शेयर कर दी, इंप्लीमेंट करना। मिलते हैं अगले वीडियो। धन्यवाद। फ्रॉम Savan Sojitra.